स्वागा था आपका True Investing Channel पर दोस्तों बॉन्ड एक debt instrument है जिससे कोई company या government पब्लिक से लोन लेती है पब्लिक को लोन देने के बदले में इंट्रेस्ट मिलता है जिसे उस बॉन्ड का coupon rate कहा जाता है हर bond एक fixed time period के लिए होता है जिसे उस bond का maturity period कहते हैं एक bond पर interest payment monthly, quarterly, half yearly या फिर annually हो सकता है जो हमें bond के maturity period तक मिलता रहता है और maturity period इंट होने के बाद हमें अपना principal amount वापस मिल जाता है अगर हमने government से एक 10 लाग रुपे का bond buy किया है जिसकी maturity 7 साल और coupon rate 6% payable quarterly है तो इसका मतलब है कि हमने government को 10 लाग रुपे का loan दिया है जिस पर हमें 7 साल तक हर साल 6% यानि 60,000 रुपे का interest मिलेगा और ये 60,000 रुपे हमें quarterly हर 3 महिने पर 15,000 रुपे करके मिलेगे और 7 साल के बाद हमें 10 लाग रुपे वापस मिल जाएंगे ठैक्यू दोस्तो वीडियो को प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए